Hello guys, hi, welcome to ROYDIGITAL and this is Hrishikesh Roy, your digital marketing trainer and friend. Guys, आज वो दिन आ गया है जिसमें हर एक सब्सक्राइबर इस चैनल का, इस पर्टिकुलर वीडियो का जरूर से वेट कर रहा था, और वो है 100% free digital marketing course for beginners. जी हाँ, बिल्कुल सही सुना। आज इस वीडियो के अंदर मैं बिल्कुल digital marketing का निचोड़ जीरो से लेके बिल्कुल हीरो लेवल तक सब कुछ बताने वाला हूं। इतना कि कि आपको अगर कुछ भी नहीं आता digital marketing का तो आज से ना आप digital marketing हो सकता है करना भी स्टार्ट कर दो, और जिसको थोड़ा बहुत आता है उसे इतनी क्लैरिटी आ जाएगी कि यार ये तो पता ही नहीं था और बेकार में मैं आंख बंद करके digital marketing कर रहा था या चल रहा था या समझ रहा था या पढ़ रहा था, वो सारी क्लैरिटी जो है ना आज प्रॉपर तरीके से आ जाएगी। वीडियो बहुत लंबी होने वाली है क्योंकि आफ्टर ऑल इसके अंदर मैं अपने 10 साल का एक्सपीरियंस देने वाला हूं। तो अगर आप थोड़ा सा इंपेशेंट हो या फिर आप में पेशेंस की कमी है, जो कि बुरी बात तो नहीं है खैर, तो आप एटलीस्ट 1.5x की स्पीड से इस वीडियो को पूरा देखने की कोशिश करें, लेकिन स्किप करना अलाउड नहीं है, क्योंकि स्किप अगर आप कर देंगे तो हो सकता है आगे जाके कुछ ऐसी चीज में अटक जाए जो कि हमने पहले कही थी, जो कि आपने स्किप कर दी, और इस वजह से आपकी चीजें जो है वो अधूरी रह जाएंगी। सो इट्स बेटर कि आप 1.5x की स्पीड से देख लो, लेकिन स्किप बिल्कुल भी मत करना। और इसके अलावा जो अब मैं यहां पर बताने वाला हूं वो इंपॉर्टेंट है कि आज के इस वीडियो का इंडेक्स क्या होने वाला है, हम इस वीडियो में एक्चुअली में सीखने क्या क्या वाले हैं, और जो सीखने वाले हैं क्या आपके वो सच में काम में आएगा या नहीं, वो आप खुद डिसाइड कर लो। तो let's get into the computer screen. So guys, आप देख रहे हो कि मैंने यहाँ पर digital marketing course का पूरा एक प्रॉपर ब्लूप्रिंट बना लिया है, जो कि मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूं एज एन इंडेक्स। बट इसको डिटेल में जब हम करेंगे ना तब उसका मजा और उसका लर्निंग लेवल अलग ही होगा, तो इसीलिए बेटर है आप पहले इंडेक्स देख लो। गाइस, सबसे पहले हम सीखेंगे कि व्हाट इज digital marketing. जैसे ही आप digital marketing क्या है इसका एक बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल सीख जाओगे, तब मैं धीरे धीरे आऊंगा why is it important in today's world, कि आज की डेट में इसकी जरूरत हद से ज्यादा कैसे बढ़ गई है। जैसे आप इसे कंप्लीट करते हैं, अब बात करेंगे कि कौन से कौन से मीडियम से हम digital marketing को परफॉर्म करते हैं, जैसे कि website, search engine, social media platforms, emails, apps, push notification, messengers. अब इसके बाद ये सारी चीजें हो गई जो कि बेसिक एक digital marketing में जानने के लिए जरूरत है। अब इसके बाद चैप्टर्स कौन से कौन से होंगे जो कि इस पूरे कोर्स में रहेंगे, दैट विल बी फर्स्ट हम सीखेंगे कि वेबसाइट कैसे क्रिएट करते हैं, उनके ये सारे आपके पैटर्न्स रहेंगे, इस ये सारे मॉड्यूल्स रहेंगे इसके अंदर। देन एक वेबसाइट बनाने के प्री रिक्विजिट क्या होते हैं कि वेबसाइट बनाते वक्त हमें किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ती है, जैसे कि डोमेन, डोमेन क्या होता है, होस्टिंग, होस्टिंग क्या होता है, लिया कैसे जाता है, क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखते हैं, सीएमएस क्या होता है, सीएमएस का, अ, कैसे इस्तेमाल होता है, कैसे हमारे वेबसाइट बनाने में हमें हेल्प करेगा। इसके अलावा जो सीएमएस हम यूज करेंगे दैट विल बी वर्डप्रेस। तो वर्डप्रेस के बारे में पूरी जानकारी यहां पर आपको पूरे कोर्स के अंदर बताई जाएगी। इसके बाद वर्डप्रेस में सीखना क्या क्या है वो सारी चीजें बिल्कुल विस्तार से सीखेंगे, pages, post, menus, categories, plugins, themes, widgets. Then ये सारी चीजें जैसे हमें आ जाएंगी तब हम अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट को करेंगे पब्लिश। ये रहेगा पॉइंट नंबर ई। जैसे हमारी वेबसाइट पब्लिश हो जाती है तो खाली वेबसाइट को पब्लिश करके छोड़ थोड़ी ना देना होता है, हमें उस पर ट्रैफिक जनरेट करने के तिगड़म भिड़ाने होते हैं। तो उसके अंदर हमारे पास दो तरीके होते हैं, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक। अब ऑर्गेनिक सोर्सेज क्या-क्या होते हैं, SEO, SMO, forums, guest posting, इन पे हम डिटेल में बात करने वाले हैं। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि मैंने बोल के छोड़ दिया और आप देख लो, बिल्कुल डिटेल में क्रिस्प एंड क्लियर तरीके से इस पे चीज़ें करने वाले हैं। इनऑर्गेनिक में Google ads, Facebook ads, LinkedIn ads, Pinterest, Quora ads, ये सारी चीज़ें बिल्कुल सीखने वाले हैं। So you need to be careful कि स्किप बिल्कुल भी सेशन ना हो। उसके अलावा ईमेल मार्केटिंग भी करते हैं, जिसमें कोल्ड ईमेल, वार्म ईमेल, ये सब आ जाते हैं। और इतना ही नहीं, अगर हम बात करें कि ट्रैफिक जनरेशन का सोर्स भी आ गया है, तो गाइस हमारा गोल क्या होता है, उस गोल को ऑप्टिमाइज भी करना होता है। जैसे ट्रैफिक को ऑप्टिमाइज करना कि ट्रैफिक सही आ रहा है, लीड को ऑप्टिमाइज करना कि लीड सही आ रहा है, उतना ही आ रहा है जितना हमें चाहिए, सेल्स को ऑप्टिमाइज करना और साइन अप ऑप्टिमाइजेशन करना कि अगर हमारी वेबसाइट में हमें साइन अप चाहिए तो उसको ऑप्टिमाइज कैसे करते हैं। अब लास्ट एंड फाइनल, जब हम ये सारी चीज़ें सीख जाएंगे तब हम सीखेंगे कि इसका स्कोप क्या है digital marketing में। अगर जॉब्स आपको चाहिए तो आप जॉब्स के लिए कैसे प्रिपेयर करोगे अपने आप को, आप अगर अपने एग्जिस्टिंग बिजनेस को स्केल करना चाहते हो वो कैसे करोगे, अगर आप एक नया बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो तो ये वाला कोर्स आपको कैसे हेल्प करेगा, फ्रीलांसिंग सर्विसेज देना चाहते हो जो कि आप घर बैठ के कर सकते हो तो वो कैसे करोगे इसी कोर्स के माध्यम से, और digital marketing एजेंसी चलाना चाहते हो तो वो भी मैं हेल्प करूंगा कैसे आप digital marketing एजेंसी को चला सकते हो इस पर्टिकुलर कोर्स की मदद से। ब्लॉगिंग करना है घर में बैठ के कर सकते हो, इसी कोर्स के अंदर मैं आपको सिखा दूंगा। और एफिलिएट मार्केटिंग तो मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है जो कि मैं आपको सिखा ही दूंगा। सो इसी कोर्स के अंदर आप ये सारी चीज़ें सीखने वाले हो। तो देखा कितना वास्ट इंडेक्स है, सोच सकते हो कि कितना ज़बरदस्त नॉलेज आपको इस सेशन के अंदर मिलेगा। तो अगर आप ये सारा सीखने के लिए इस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर रेडी हो तो गाइज मैं भी रेडी हूं और पूरा दमखम के साथ ना मैं अपनी पूरी जी जान लगा दूंगा आपको ये पूरा सिखाने में। तो आपको भी कसर नहीं छोड़नी इस पूरे वीडियो को देखने में, और मैं कसर नहीं छोड़ूंगा कि मैं एक एक डिटेल आपके साथ शेयर करूं। बस आपको एक चीज छोटी सी करनी है, लाइक करके मुझे मोटिवेट करना है, सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन के साथ, क्योंकि ऐसे और बहुत वीडियोस इस चैनल पे आते रहेंगे। और गाइज शेयर करोगे तो मेरे व्यूज काउंट बढ़ेंगे, जिससे जो कि इतना बड़े बड़े कोर्सेज बनाने का जो मोटिवेशन और जो मेहनत और पैसा लगता है वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत हम और हमारी टीम अर्न कर सकती है। I hope guys इतना तो आप हमें समझ पा रहे हैं कि हम बहुत मेहनत करके चीज़ों को कर रहे हैं, तो थोड़ा शेयर करना बनता है जो कि हमारे व्यूज़ काउंट में हमें हेल्प करेगा। बाकी चलते हैं without wasting any more time इस कोर्स की तरफ, जो कि आज से आपकी लाइफ को बदल सकता है। सो गाइस, क्या आप digital marketing सीखने के लिए तैयार हैं? Are you ready? So if you are ready, let's jump into it. So guys, इस पूरे कोर्स को तीन लेवल्स में डिवाइड किया गया है ताकि आपकी क्लैरिटी बनी रहे पूरे सब्जेक्ट को लेके। The first thing that we will be learning here, that is introduction to digital marketing. First level में मैं आपको digital marketing से बाकायदा रूबरू कराऊंगा कि digital marketing ये है क्या। अगर आपको सिर्फ इतना पता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन करना, सोशल मीडिया मार्केटिंग करना, ईमेल मार्केटिंग करना, यही digital marketing है, तो आपकी इंफॉर्मेशन थोड़ी लिमिटेड है। तो आपको मैं पूरी क्लैरिटी के साथ डिटेल में बताना चाहता हूं कि digital marketing है क्या और इसके फायदे आप क्या-क्या उठाओगे, ये इस इंट्रोडक्शन का पार्ट होगा, that is a level one. जैसे ही हम लेवल वन कंप्लीट कर चुके होंगे तब हम आएंगे इस कोर्स के लेवल टू में, जिसमें मैं आपको digital marketing के स्टेप्स सीक्वेंस में सिखाऊंगा, मतलब स्टेप बाय स्टेप। ऐसा नहीं कि थोड़ा यहां सिखा दिया, थोड़ा ये सिखा दिया, थोड़ा वो सिखा दिया, बिल्कुल भी उसमें आप लोगों को कुछ समझ नहीं आने वाला और ना ही आप कुछ बेटर digital marketing सीख सकते हो। अगर आपको सच में digital marketing में अच्छा नॉलेज प्राप्त करना है तो आपको डेफिनेटली स्टेप बाय स्टेप चलना होगा और यहां पर बिल्कुल वो सीक्वेंस मेंटेन करूंगा। That is my level two of this course. And final and the third level of this course will be कि अब आप अपने इस पूरे digital marketing स्किल का जो कि आपने सीखा होगा इसी वीडियो के अंदर, उसको मोनेटाइज कैसे करना है। अब मोनेटाइजेशन का सिर्फ मतलब ये नहीं होता गूगल एडसेंस, बिल्कुल भी नहीं। There are lot of other things जिसको आप यूज करके अपने इस स्किल को मोनेटाइज कर सकते हो, जहां से आप अर्न कर सकते हो, कमाई कर सकते हो और अपने लिए रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। तो ये तीन लेवल होने वाले हैं। तो समझ आ गया होगा आपको अभी तक तो कि बम्पर ये वीडियो होने वाली है, धांसू वीडियो होने वाली है। और उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं आपको बहुत सारे रिसोर्सेज प्रोवाइड करने वाला हूं इस वीडियो के साथ साथ, जैसे कि मेरे ई बुक, जैसे कि कुछ थीम्स और भी बहुत सारी चीजें हैं, जिसके लिए मैं आपको एक नीचे लिंक दे रहा हूं डिस्क्रिप्शन में। उस लिंक को क्लिक करके आपको अपनी बेसिक डिटेल बतानी है, जिसमें मैं ये सारे रिसोर्सेज आप लोगों को ईमेल कर पाऊं या एसएमएस, व्हाट्सएप जैसे भी करना है वो कर पाऊं। तो जो जो इंटरेस्टेड है मेरे उन रिसोर्सेज को भी लेने के लिए, वो उस पर्टिकुलर लिंक को क्लिक करके अपनी डिटेल्स को फिल कर सकते हैं। और इसके अलावा मैंने टेलीग्राम का एक ग्रुप भी बनाया है, जिसके अंदर जो स्पेशली इस कोर्स को कर रहे हैं वो सारे हम वहां पर कनेक्टेड रहेंगे और मैं अपने सारे रिसोर्सेज वन बाय वन वहां पर आप लोगों को सेंड करता रहूंगा। इनफैक्ट मेरे जो आने वाले अपडेट्स होंगे, ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ इस वीडियो को देख के ही आप पूरा digital marketing सीख जाओगे, बिल्कुल भी नहीं। मैं अपने अपडेट्स को डायरेक्ट आप तक पहुंचाने के लिए मैं यूट्यूब में तो वीडियो बनाता रहूंगा, लेकिन मैं डायरेक्ट अपडेट्स के लिए Telegram Group का सहारा लूंगा और उसमें आपको ज्वाइन होना है। तो जो इंटरेस्टेड हैं वो टेलीग्राम पे जाओ, at the rate Roy D I G करो और जल्दी से इस ग्रुप को ज्वाइन कर लो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना अगर फर्स्ट टाइम हो तो। आई होप कि अभी तक तो कर लिया होगा, क्योंकि आपको इस चैनल का पोटेंशियल पता लग गया है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। The first come first introduction in digital marketing में सबसे पहला पॉइंट है व्हाट इज digital marketing. अब देखो, इसको समझाने के लिए पहले मैं फंडामेंटल बताऊंगा और फिर इसका प्रैक्टिकल दिखाऊंगा कि ये क्या चीज है। देखो, हम digital marketing को ना बेसिकली क्या जानते हैं कि एसईओ, एसएमओ, सोशल मीडिया के पोस्ट कर देना, इसको हम digital marketing मानते हैं। बट एक्चुअली में पता है आपको digital marketing का रियल अगर मैं आपको समझाना चाहूं कि क्या है ये, तो गाइज इसको आप बोल सकते हो a form of interactive marketing. Interactive marketing मतलब जहां पर आपकी ऑडियंस आपसे इंटरैक्ट कर सकती है, ना कि कि टीवी में ऐड चल रहा है और वहां पर सिर्फ ऐड आया और मैंने ऐड देख लिया, दैट्स इट। अगर वहां पर ऐड चल रहा था तो क्या मैं उसके साथ इंटरैक्ट कर पाया उस ऐड के साथ, या फिर न्यूज़पेपर में मैंने एक ऐड देखा तो क्या मैं उस ऐड के साथ इंटरैक्ट कर पाया, या फिर रेडियो में एक ऐड चली और मैंने उसको सुन लिया, क्या मैं उसको इंटरैक्ट कर पाया? नहीं कर पाया। लेकिन अगर यही चीज आपको कभी फेसबुक में कोई ऐड दिखता तो आप उसको क्लिक कर सकते थे और उस क्लिक के बाद वो आपको कहीं ले जाता, चाहे वो लैंडिंग पेज हो चाहे वो कुछ भी हो, वहां पर जाके आप उस पूरी डिटेल को चेक कर सकते थे और अगर वो एक प्रोडक्ट है तो आप उसको वहीं पर बाय कर सकते थे। तो यानी digital marketing करने का ये सीधा फायदा हो गया कि आपकी ऑडियंस ना इमीडिएटली कन्वर्ट होने के चांसेस रखती है। वाई? बिकॉज ये एकमात्र ऐसा तरीका है जिसके अंदर इंटरेक्शन पॉसिबल है और इंटरेक्शन ही आपको कन्वर्जन लाके देता है। खैर कन्वर्जन मैं आपको विस्तार में बाद में समझाऊंगा, don't worry about it, but अभी समझ लो कि एक इंटरैक्टिव मार्केटिंग का सबसे बड़ा तरीका है इस दुनिया का, तो इसलिए digital marketing इतना कामयाब है और आपको ये सीख लेना है इसी वीडियो के अंदर। अब ये इंटरैक्टिव है कैसे, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो for example if I talk about digital, तो ये इलेक्ट्रॉनिक एक मीडियम को रिप्रेजेंट कर रहा है। For example mobile devices, for example आपके जितने भी लैपटॉप्स हैं या टैबलेट्स हैं, इसमें जो इंटरनेट कनेक्शन है वो क्या है, ये सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस है ना, इन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में जब इंटरनेट कनेक्ट हो जाता है तो वो डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, चीजें डिजिटल हो जाती है और यहीं पर जाकर मार्केटिंग करना is known as a digital marketing. I hope guys इतना तो आपको क्लियर हो गया है कि digital marketing क्या है। गाइज यकीन मानो जब से digital marketing आया है ना, इसने बिजनेस को प्रमोट करने का तरीका चेंज कर दिया। गाइज हमारे प्रोडक्ट सर्विसेज इतने ज्यादा बिकते हैं, इतने जल्दी बिकते हैं, जो कि अगर ये इंटरनेट मार्केटिंग नहीं हुआ करता या नहीं होता तो हो सकता है कि मैं अपने कोर्सेज कभी नहीं सेल कर पाता, हो सकता है मैं अपने प्रोडक्ट्स कभी भी नहीं सेल कर पाता, क्योंकि जिस तरीके से सेल चीजें होती थी आज से पहले उस पर बहुत पैसा, बहुत टाइम, बहुत एफर्ट लगता था, जो कि मेरे पास तो बिल्कुल भी नहीं था। तो इसीलिए digital marketing को अपनाना आज के डेट में बहुत ज्यादा जरूरी हो चुका है। अब बात करते हैं कि ये जरूरी क्यों है आज के डेट में, जो मैं बोल रहा हूं जरूरी हो चुका है, क्यों है। तो गाइस इसके लिए अगर हम थोड़ा पीछे जाते हैं पास्ट फ्यू इयर्स, तो हमने देखा है कि बहुत मैसिव शिफ्ट हुआ है, मतलब लोगों का digital marketing के प्रति एक नजरिया जो है ना, खासकर बिजनेसेस को लेके, ये बहुत जबरदस्त तरीके से शिफ्ट हुआ है। मतलब आज के डेट में हर कोई ना ये जानता है कि यार बिजनेस को अगर प्रमोट करना है या बिजनेस में लीड्स चाहिए, सेल्स चाहिए, तो digital marketing कर लो। ये जो इमेज है digital marketing के लिए बहुत ज्यादा शिफ्ट हुआ है पिछले कुछ ही सालों में। तो अगर ये शिफ्ट हो चुका है तो इसका मतलब अब digital marketing का जो डिमांड है वो बढ़ चुका है, तो आपको इसका सीधा फायदा होने वाला है, क्योंकि अगर आप digital marketing में जॉब भी करने जाओगे तो भी जॉब की जो आपकी डिमांड होगी वो ज्यादा होगी ना, लोग आपको हायर करने के लिए पागल होंगे, क्योंकि डिजिटल मार्केटर्स है कितने इस दुनिया में जो जॉब करते हैं। सारे तो डिजिटल मार्केटर्स या तो एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं या ब्लॉगिंग करते हैं या फिर यूट्यूब कर लेते हैं। तो डिजिटल मार्केटर्स की जॉब में तो बहुत डिमांड है, बट अगर आपका खुद का कोई बिजनेस भी है ना, तो आप बिजनेस में अपने digital marketing को यूज करना चाहोगे। क्यों? क्योंकि हर कोई कर रहा है, आप तो पीछे रह जाओगे अगर नहीं करोगे। तो इसीलिए आपको करना है जस्ट बिकॉज कि लोगों ने करना स्टार्ट कर दिया है, वरना आप सच में पीछे रह जाओगे, है ना। अब वो दिन तो गए जिसके अंदर आप डायरेक्टली सिर्फ you know या तो ईमेल कर दो या फिर आप बैनर लगा दो, एड लगा दो, बिलबोर्ड लगा दो, वो दिन तो रहे नहीं, तो रहे नहीं तो digital marketing तो मैंडेटरी हो जाता ना फिर। तो इसीलिए हम digital marketing करने वाले हैं। इसके अलावा जो digital marketing का एक सबसे बड़ा खास जो रीजन है करने का गाइस, वो ये है कि data rich strategies to reach new clients, develop innovative products and services and ultimately grow sales and revenue. मतलब पता है इसका कि digital marketing एक ऐसा तरीका है जो कि आपको डेटा देता है कि आपके प्रोडक्ट को किस टाइप के लोग ज्यादा ले रहे हैं, आपके प्रोडक्ट पे किस टाइप के लोग ज्यादा क्लिक कर रहे हैं, आपकी वेबसाइट में कितने लोग ज्यादा कहां कहां से आ रहे हैं, किस लोकेशन से आ रहे हैं, जेंडर क्या है, उनका एज ग्रुप क्या है, उनकी सिटीज क्या है, उनका मोबाइल डिवाइसेस क्या है। आपको इतना ज्यादा डेटा मिल रहा है यार, इस डेटा के साथ पता है आप अपने स्ट्रैटेजीज को कितना इंप्रूव कर सकते हो। क्या आप कभी ये सोच सकते थे कि मैं बैनर लगा दूंगा और फिर मैं डिसाइड कर लूंगा कि उस बैनर से कितना सेल आ रहा है, कितने, किस किस जेंडर ने उस बैनर को देखा, किस किस एज ग्रुप के लोगों ने उस बैनर को देखा? कभी ऐसा हो सकता था? अगर नहीं हो सकता था तो इसका मतलब हम अपने आप को ग्रो भी नहीं कर पाते थे। क्यों? क्योंकि हमें डेटा ही नहीं मिल रहा। तो ट्रेडिशनल मार्केटिंग में डेटा बिल्कुल नहीं था, लेकिन digital marketing में हर एक छोटी सी छोटी चीज का यहां पर डेटा होता है। यहां पर यह तक होता है कि आपकी वेबसाइट के अंदर कहां कहां क्लिक हो रही है, कौन से कौन से टैब में क्लिक हो रहा है, कौन से कौन से पेजेस में लोग जा रहे हैं, कितनी देर रुक रहे हैं, वगैरह वगैरह। ये सारी चीजें ना डेटा ड्रिवन है और यही इसकी खास सबसे बड़ी बात है। तो अगर आपको अभी तक नहीं पता चल रहा था कि digital marketing से क्या-क्या फायदा हो सकता है, तो गाइस ये है रीजन जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको ध्यान रखते हैं कि digital marketing में इस वजह से लोग आ रहे हैं और आपको भी आना है। बस मैटर ये करता है कि कितनी जल्दी आप digital marketing सीख के इन सारी चीजों को ना बहुत ज्यादा तरीके से और बेहतरीन तरीके से अपने बिजनेस में और अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट कर देते हो। अब बात करते हैं मीडियम्स क्या-क्या होते हैं गाइस, क्योंकि मीडियम्स आपको जानना जरूरी है कि digital marketing करूंगा तो कैसे करूंगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं लॉन्ड्री सर्विसेज या फिर रेस्टोरेंट अपना ओपन करूंगा तो कैसे कैसे कौन से कौन सी मैं साधन का इस्तेमाल करूंगा। जैसे मुझे एक, अगर मैं रेस्टोरेंट सर्विसेज है तो मेरे पास एक किचन होना चाहिए, किचन के अंदर कढ़ाई होनी चाहिए, उसमें करची होनी चाहिए, कैसे कैसे बॉल होने चाहिए, ठीक है, फ्रिज होना चाहिए, सारा होना चाहिए ना। तो मीडियम आपको पता होता है। Same happens with digital marketing करने जा रहे हो तो आप क्या क्या चीजों का इस्तेमाल करोगे, क्या क्या चीजें आप यहां पर अपने यूज में लाओगे ताकि आपकी digital marketing को आप बेहतर बना पाओ। तो उनमें से ये सारी चीजें आती हैं जो कि यहां पर मैं आपको दिखा रहा हूं। नंबर वन, वेबसाइट। गाइस इसके बिना तो digital marketing पॉसिबल ही नहीं है। इस दुनिया में सारा गेम ही वेबसाइट का है, बिकॉज वेबसाइट आपका डिजिटल एसेट होता है। सर्च इंजन्स बहुत ज्यादा जरूरी है। यहां पर आपको रिफाइंड ऑडियंस मिलती है, वो ऑडियंस मिलती है जिनको उस टाइम पे उसी वक्त उस प्रोडक्ट की जरूरत है जो कि आपके पास है। वो आती है गूगल पे सर्च करती है, मतलब गूगल बिंग जो भी जितने सर्च इंजन हैं वहां आती है, सर्च करती है और आपके प्रोडक्ट को वहां पर वो क्लिक करके उसको बाय करना या जो भी उसका एंगेजमेंट है, जो भी वो चाहती है वो वो कर लेती है। सर्च इंजन बहुत ज्यादा इनबाउंड टारगेटिंग के लिए बेस्ट होता है, एकदम प्रिसाइज ऑडियंस आती है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, यहां पर आपको ना ऑडियंस के साथ ब्रांड बिल्डिंग करने में बहुत ज्यादा हेल्प होता है। लोग आपको ना देखते रहते हैं, देखते रहते हैं, देखते रहते हैं, क्योंकि यहां पर तो वो सर्च नहीं कर रहे ना, यहां पर तो डायरेक्ट आप उनके सामने जा रहे हो। तो जितनी बार जा रहे हो उतनी बार आपका ब्रांड बिल्डिंग, उतना रिलेशनशिप स्ट्रांग आपके ब्रांड के साथ, आपके प्रोडक्ट के साथ, वो सोशल मीडिया करता है। तो सोशल मीडिया आप यहां पर यूज करेंगे। ईमेल्स, ईमेल्स एक ऐसा तरीका है जिसमें आप डायरेक्ट अपने मैसेज को अपने ऑडियंस के इनबॉक्स पे भेज सकते हो, मतलब डायरेक्ट कनेक्शन आप अपने ऑडियंस के साथ यहां पर बिठा सकते हो। कोई भी बीच में मीडियम की जरूरत नहीं है, ना सर्च इंजन, ना ही, ना ही आपका सोशल मीडिया, किसी चीज की जरूरत नहीं है। डायरेक्ट बात करो, एकदम जैसे कहते हैं ना पीयर टू पीयर, मैं हूं और मेरा कस्टमर, मैं कस्टमर, मैं कस्टमर, बस डायरेक्ट बात एंड डायरेक्ट मैसेज आप यहां पर करते हो ईमेल के थ्रू। ऐप्स, ऐप्स तो एक ऐसा जरिया है, मैं क्या बोलूं गाइस, कि आप अपने ऑडियंस के मोबाइल तक घुस रहे हो, मतलब मोबाइल में आप उसे डायरेक्ट ऐप इंस्टॉल करवा पा रहे हो। इसका मतलब वो आप पे ट्रस्ट कर रहा है इसलिए ऐप इंस्टॉल कर रहा है। आपके ऐप के थ्रू उसको पुश नोटिफिकेशन भेजो वगैरह वगैरह, ये सारी चीजें करके आप उसके साथ अपना एक डायरेक्ट से भी डायरेक्ट, मतलब एक लॉयल्टी वाला, एक ट्रस्ट वाला जो रिलेशनशिप है वो तो ऐप और नोटिफिकेशन के थ्रू बिल्ड हो जाता है। बाकी हम मैसेंजर यूज करते हैं जैसे व्हाट्सएप मैसेंजर, फेसबुक मैसेंजर। इस पे क्या होता है, अगेन इसमें भी peer to peer direct message होता है, बट ये मैसेंजर ऐप्स के थ्रू होता है। तो गाइज ये है वो मीडियम्स जो हमें यूज करने चाहिए आज की डेट में, खासकर जब हम digital marketing के इस एरा में हैं, 2023 है ऑलमोस्ट, और हम इसको अगर यूज नहीं कर रहे हैं तो हम अपने बिजनेस को या फिर किसी भी तरीके के और फील्ड को बिल्कुल नेग्लेक्ट कर रहे हैं। तो ये सारी चीज आपको हेल्प करेगी, ये मीडियम्स आपको हेल्प करेंगे आपके digital marketing को एक नेक्स्ट उड़ान देने के लिए। तो गाइज ये था पूरा इंट्रोडक्शन टू digital marketing. आशा करता हूं कि आपको digital marketing क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है और इसको करने के लिए कौन से कौन से प्लेटफॉर्म्स, मीडियम्स की जरूरत है, इस पे आपको क्लैरिटी आ गई है। बाकी अगर आपको कुछ भी और डिटेल चाहिए या फिर इसमें कोई कंफ्यूजन है, कोई क्वेश्चन है, डाउट है, तो आप कमेंट्स तो ऑलवेज ओपन है, आप जितना मर्जी कमेंट कर सकते हो। ऐसा नहीं कि एक बार कमेंट कर दिया उसके बाद नहीं करोगे और मैं रिप्लाई नहीं करूंगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप कमेंट में अपनी क्वेरीज को जनरेट कर सकते हो, मैं वहां पर रिप्लाई जरूर करने की कोशिश करूंगा। और अब बढ़ते हैं गाइज आगे, जिसके अंदर अब हम digital marketing के चैप्टर्स को डिटेल में फंडामेंटल्स एंड प्रैक्टिकल्स के साथ करने वाले हैं। सेशन इंपॉर्टेंट है, स्किप अभी तक अगर नहीं किया तो बहुत अच्छा है, स्किप कर रहे हो तो आप गलती कर रहे हो। सो गाइस चलो अब वो घड़ी आ गई है जहां पर मैं आपको चीजें प्रैक्टिकल करना शुरू करवाता हूं। तो हमारा फर्स्ट चैप्टर है लेट्स क्रिएट अ वेबसाइट। सबसे पहले हमें वेबसाइट बनाने की ही जरूरत पड़ेगी हमारे digital marketing इस कोर्स के अंदर, या फिर आप digital marketing कर भी रहे हो। अब बात करते हैं जो वेबसाइट बनाने की जरूरत क्यों आन पड़ती है, क्यों आपको वेबसाइट बनानी है। सबसे पहले तो ये जान लो कि इंटरनेट पे बहुत ज्यादा लोग आ चुके हैं और कंटिन्यूसली आए जा रहे हैं, और जैसे जैसे वो आते रहेंगे ना तो इसका स्कोप आपके लिए है कि जितना इंटरनेट यूज बढ़ेगा लोगों का तो आपकी वेबसाइट के विजिट्स बढ़ने शुरू हो जाएंगे बाय डिफॉल्ट, और लोग चाहेंगे भी कि आपके पास वेबसाइट हो ना तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि वो फिजिकल लोकेशन पे जाके किसी प्रोडक्ट को बाय करने से ज़्यादा प्रेफर करते हैं आज के डेट में कि उनको ऑनलाइन मिल जाता। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपका कोई वेबसाइट है तो तो उसके लिए कन्वीनियंट है आपके कस्टमर के लिए, अदरवाइज आपका कस्टमर सोचेगा यार नहीं यार आ, कौन जाएगा इसके पास इस प्रोडक्ट को बाय करने या इस सर्विस को बाय करने, चलो छोड़ो इसके किसी कंपेटिटर से या सिमिलर टाइप ऑफ बिजनेस से ले लो। तो वहां पर अपने कस्टमर जो है वो लूज कर दिया। तो आपको इसलिए जरूरत है इस टाइम पे एक वेबसाइट की। तो वेबसाइट बहुत सारे तरीकों से बनाया जा सकता है। अगर मैं बात करूं, there are many different ways to create a website, ठीक है, जो कि हम सीखेंगे। हमारे पास एक तरीका है वेबसाइट बनाने का जिसमें आप आराम से विदाउट कोडिंग वगैरह भी वेबसाइट बना सकते हो, बट उसमें मैं आऊंगा, वो तो सारी प्रैक्टिकल चीजें होंगी, ठीक है। सो इस कोर्स में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप वर्डप्रेस का इस्तेमाल करके आप वेबसाइट को बना सकते हो। वर्डप्रेस एक कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम होता है, एक सीएमएस है, जिसके अंदर आप कोडिंग की जरूरत नहीं है, आपको कोई प्रायर एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है, फिर भी आप वेबसाइट को बना लोगे। तो विदाउट आप वेस्टिंग एनी मोर टाइम और आपके क्यूरियोसिटी को बढ़ाते हुए लेट्स जंप इनटू कि हमें क्या करना है। सबसे पहले बात करते हैं गाइज, एक वेबसाइट को बनाने से पहले ना हमें दो चीज की खास जरूरत पड़ती है, prerequisite of a website. जैसे वर्डप्रेस फ्री है, WordPress is a content management system, ये एक सॉफ्टवेयर है जो कि आपके सर्वर पे इंस्टॉल होता है, बट वो फ्री है, उसमें कोई पैसा नहीं है। बट उससे पहले ना हमें दो चीज की यहां पर खास रिक्वायरमेंट होती है। Number one is the domain name. Domain name क्या होता है मैं आपको समझा देता हूं। और नेक्स्ट जो जरूरत पड़ेगी हमें, दैट इज होस्टिंग। होस्टिंग भी क्या होता है वो भी विस्तार में पहले समझा देता हूं, फिर आप इसको आगे बढ़ना। देखो डोमेन नेम क्या है? Domain name is an identity of your website, it's a website address. जैसे आपके पास एड्रेस नहीं होगा तो आप किसी भी लोकेशन पे पहुंच नहीं पाओगे, वैसे ही आपकी वेबसाइट पे कोई नहीं आ पाएगा अगर आपका डोमेन नेम नहीं है, बिकॉज आपका एड्रेस ही नहीं है, आपका वेबसाइट एग्जिस्ट नहीं करता इस दुनिया में, ये मान लेंगे लोग। और इसीलिए हमें डोमेन नेम की सख्त जरूरत पड़ती है। अगर फ्लिपकार्ट डॉट कॉम का डोमेन नेम नहीं होता तो हम फ्लिपकार्ट से इतनी बड़ी सेल में जो सेल की मतलब इतना लोगों ने परचेज किया वो कैसे करते, नहीं कर पाते। Same happens with all other website in the world. और आपके साथ भी यही होने वाला है। तो आपको एक डोमेन नेम को जल्दी से सोच लेना है। अब डोमेन नेम सोचने के लिए आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है, मैं बता देता हूं। डोमेन नेम दो चीजों को मिलकर बनता है दोस्त, एक है नेम उसका और एक है एक्सटेंशन। नेम में क्या होता है, जैसे कि रॉय डिजिटल और डॉट के बाद इन जो आया है दैट इज एक्सटेंशन, दोनों को मिलकर रॉय डिजिटल डॉट इन, ये पूरा एक डोमेन नेम माना जाएगा। अब एक्सटेंशन का क्या रोल होता है और डोमेन नेम का क्या रोल होता है, मैं आप जल्दी से आपको बता देता हूं। देखो नेम जो है ना, उससे ये पता लग जाएगा कि वेबसाइट किस चीज की है, वेबसाइट का रेलेवेंस क्या है, मतलब वेबसाइट के अंदर कंटेंट क्या होगा, ये सारी चीजें नेम से पता लगेगी। जैसे रॉय डिजिटल, रॉय डिजिटल में डिजिटल जो है ये कहीं ना कहीं ये बताता है कि ये डिजिटल से रिलेटेड कोई एक सर्विसेज या प्रोडक्ट्स में है, जैसे कि digital marketing. और Roy is my surname, तो मैंने ब्रांडिंग के लिए रॉय और डिजिटल दोनों को मिला के मैंने नेम को सिलेक्ट कर लिया। अब डॉट इन एक्सटेंशन का यहां पर क्या रोल होता है, देखो एक्सटेंशन का मेन रोल ये होता है कि एक्सटेंशन आपके ऑडियंस को ये बताने में हेल्प करता है कि इसके अंदर कंटेंट जो डाला गया है वो किस ऑडियंस को टारगेट करते हुए डाला गया है। अब डॉट इन लिया है क्योंकि मेरा जो ये वेबसाइट है खासकर इंडियन ऑडियंस को टारगेट करने के लिए ही बनाया है। अगर मैं इसे डॉट कॉम लेता तो इसमें कोई कंट्री स्पेसिफिक नहीं हो जाता, ये पूरे वर्ल्ड के लिए हो जाता। और पूरे वर्ल्ड से फिर मेरा जो यूजर है वो इस वेबसाइट को यूज तो कर पाता लेकिन ट्रस्ट भी करता। बट मुझे एक निच ऑडियंस चाहिए थी जो कि सिर्फ इंडिया की है, क्योंकि मैं हिंदी में अपना कंटेंट बनाता हूं तो हिंदी की कंटेंट सिर्फ इंडिया में ही चलती है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि डॉट इन वाली वेबसाइट जो है वो यूएस में या ऑस्ट्रेलिया में या यूके में खुलेगी नहीं, ऐसा नहीं है। वो ओपन भी होगी, कंटेंट भी कंज्यूम कर सकते हैं, बट वो ट्रस्ट उनके पास नहीं आएगा। तो मुझे अपने वेबसाइट को निच रखना था। और एक और रीजन था कि मुझे डॉट कॉम नहीं मिल रहा था, तो मैं डेस्परेशन में कोई और डोमेन क्यों लूं, मैंने इस डोमेन को डॉट इन में ले लिया, तो मेरे दोनों जो पर्पस थे वो फुलफिल हो गए कि इंडियन ऑडियंस को भी टारगेट करना हो गया और मुझे अपने मेन नेम के साथ छेड़खानी नहीं करनी पड़ी। तो आपको भी ऐसा कुछ करना है। डोमेन नेम पे कभी डेस्परेट नहीं होना है कि डॉट कॉम ही चाहिए। डॉट कॉम चाहिए तो नाम में छेड़खानी कर दो, नाम में ये डाल दो, हाइफन डाल दो या फिर नंबर्स डाल दो। डोंट डू दैट, ये गलत चीज होती है, इसको आप करने से बचे। अब बात करते हैं होस्टिंग, ये क्या चीज होती है और ये किस तरीके से आपको हेल्प करती है, इस पे बात कर लेते हैं। देखो website hosting is a service that a web host provides by storing your website on servers on that it's accessible to the people world wide. मतलब ये एक मेमोरी कार्ड मान लो, जैसे पहले के जमाने में या आज के फोन में हम क्या देखते हैं कि कितना जीबी मेमोरी है। वो जीबी मेमोरी क्यों देखते हैं कि अगर मैं फोटो लूं या फिर मैं वीडियो रिकॉर्डिंग करूं या फिर मैं कुछ भी गाना वगैरह डाउनलोड करूं तो वो कहां सेव होता है, वो एक मेमोरी में सेव होता है। और वो मेमोरी कहां होती है, मेरे फोन के अंदर होती है। अगर सोचो वो मेमोरी नहीं होती तो क्या मैं कुछ भी इसके अंदर स्टोर कर पाता, और अगर कुछ भी स्टोर नहीं कर पाता तो क्या मैं उसको बाद में कभी प्ले कर सकता था, क्या मैं बाद में उसको देख सकता था? नहीं ना। Same happens with your website. So example के लिए फ्लिपकार्ट की वेबसाइट पे मैं आ गया हूं। अब देखो यहां पर वेबसाइट में आपको ये तरह तरीके के इमेजेस, स्लाइडर्स, ये बैनर्स, ये सब दिख रहे हैं। गाइस ये इमेजेस हैं, ठीक है, हाई ग्राफिकल इमेजेस हैं। इनको एक जगह चाहिए होती है, इनको कहीं स्टोर तो करना है, क्योंकि एक एक इमेज अगर 500 केबी या 1 एमबी या 2 एमबी या 10 एमबी की है तो इसको रखोगे कहां पर, ये सारे इमेजेस कहां जाएंगे? और इस साइट के अंदर जो ये डेटाबेस है जिसके अंदर कई करोड़ों सब्सक्राइबर्स के ईमेल आईडी वगैरह ये सब है, ये कहां जाएंगे? गाइस ये एक सर्वर पे जाते हैं। ये सर्वर एक क्लाउड में होता है जो कि आप बोल सकते हो कि कोई भी एक्सेस कर सकता है। मतलब ऐसा नहीं कि इसके इन डेप्थ एक्सेस जो कि इनका पासवर्ड वगैरह, नहीं नहीं, एक्सेस मतलब कि इन इमेजेस को कोई भी फ्लिपकार्ट डॉट कॉम लिख के एक्सेस कर सकता है, जैसे कि मैं अभी कर रहा हूं। जैसे ये इमेजेस मुझे इसलिए दिख रहे हैं क्योंकि ये जहां पर सेव है वहां पर मैं आराम से पहुंच सकता हूं with the help of a domain name. जैसे फ्लिपकार्ट डॉट कॉम जैसे लिखा, ये सारे मेरे इमेजेस जो है मेरे ब्राउजर में आ गए और मैं अब इन सबको देख पा रहा हूं। And this is why the reason we need a hosting, कि हमें एक ऐसा मेमोरी कार्ड चाहिए होता है जो कि हमारे पास नहीं होता है, हमारे लैपटॉप में नहीं होता है, वो ऐसी जगह पे होता है जहां पर मुझे सिर्फ अपनी वेबसाइट के कंटेंट को अपलोड कर देना होता है और वहीं से मेरा जो ऑडियंस है वो देख लेता है कि मेरे साइट के इमेजेस, मेरे साइट के वीडियोस, मेरे साइट के और भी जितना भी कंटेंट फॉर्म है वो सारा वहां से उनको दिख जाता है। तो इसीलिए वेबसाइट होस्टिंग होना मैंडेटरी है। ये एक ऐसी जगह है जहां पर आपका वेबसाइट जिंदा रहता है, अदरवाइज आपके वेबसाइट का कोई अस्तित्व ही नहीं है क्योंकि पब्लिक उसको एक्सेस ही नहीं कर पाएगी। फ्लिपकार्ट डॉट कॉम अगर ये सर्वर पे नहीं होता, क्लाउड सर्वर पे जहां से मैं इसको एक्सेस कर सकता हूं, तो मेरे लिए फ्लिपकार्ट एग्जिस्ट ही नहीं करती। तो इसलिए होस्टिंग इज मैंडेटरी। अब होस्टिंग लेने से पहले आपको इन तीन चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप होस्टिंग कोई सा भी ले लो और किसी से भी ले लो, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। तीन चीजें मैं बता देता हूं, बस मोटा मोटा जान लो, आपका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा कि होस्टिंग को लेना कैसे होता है। नंबर वन, सबसे पहले आप अपने बिजनेस के रिक्वायरमेंट समझो कि आपका वेबसाइट ब्लॉग साइट है, ई कॉमर्स साइट है, या फिर आपका कोई ऐसा बिजनेस वेबसाइट है जहां पर सर्विसेज जाती है या लोग लॉग इन करते हैं, साइन अप करते हैं, किस टाइप का आपका रिक्वायरमेंट है, क्योंकि रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही आप डिसाइड करोगे ओके मुझे ये वाला होस्टिंग चाहिए या वो वाला होस्टिंग चाहिए, ये आपको तभी पता लगेगा। इसलिए मेजरली आपको अपने रिक्वायरमेंट पे खास फोकस करना है कि आप किस टाइप की वेबसाइट को यहां पर बनाने वाले हो। सेकेंडली, आपका साइट कितना बड़ा होने वाला है, मतलब उसमें कितने नंबर ऑफ पेजेस होंगे। अगर वो बहुत बड़ी साइट होने वाली है, उसके पेजेस लाखों में होने वाले हैं, तो, तो आप उस हिसाब से डिसाइड करोगे। बट अगर आपके पास 100, 200, 400 पेज होने वाले हैं तो क्यों हम अपना खर्चा बढ़ाएंगे अननेसेसरली, जबकि मेरा उतना रिक्वायरमेंट है नहीं, और क्यों हम कॉम्प्रोमाइज करें अननेसेसरली जब हमारा इतना बड़ा काम है और कम प्राइस में हम अपने यूजर एक्सपीरियंस खराब कर दे। दोनों केस में सिनेरियो उल्टा पड़ जाएगा अगर आपने ये नहीं देखा कि आपका साइट का साइज कितना बड़ा होने वाला है। एग्जाम्पल, अभी मैं गूगल डॉट कॉम पे हूं और अगर मैं दिखाऊं फ्लिपकार्ट साइट का टोटल कितने पेजेस अभी तक गूगल के पास है? सो गाइस आप हैरान हो जाओगे देख के इतने पेजेस गूगल के पास हैं फ्लिपकार्ट से रिलेटेड। यस, फ्लिपकार्ट की साइट के पेजेस बता रहा हूं ये ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, मतलब दो करोड़ तैंतीस लाख पेजेस फ्लिपकार्ट के अंदर है। अब इसका मतलब ये साइट जो है इतने सारे पेजेस के साथ एक जायंट साइट है। अब ये साइट उस हिसाब से सर्वर नहीं लेगी तो क्या ये हमारी तरह शेयर्ड होस्टिंग लेगी जो कि रॉय डिजिटल यूज करता है या जो कि आप यूज करते हो? बिल्कुल भी नहीं ना। तो इसीलिए बड़ी साइट को बड़े सर्वर्स की जरूरत है और छोटी साइट को छोटी। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहां पर अपना साइट दिखाऊं रॉय डिजिटल डॉट इन, तो आप यहां पर रॉय डिजिटल में कितने हैं? 377 पेजेस। अब 377 पेजेस के लिए क्या मैं फ्लिपकार्ट जितना बड़ा सर्वर ले लूंगा? बिल्कुल भी नहीं। तो यानी हम दोनों को अपने अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो है वो सर्वर चाहिए होगा। थर्ड एंड द लास्ट खास पॉइंट कि आपको क्या ध्यान रखना है कि आपकी साइट का बैंडविड्थ कितना होगा और उस अकॉर्डिंग हमें बैंडविड्थ का स्टोरेज चाहिए होगा। फॉर एग्जाम्पल मेरी साइट 300 पेजेस की है, 400 पेजेस की है, लेकिन उस पर लाखों लोग आते हैं फॉर एग्जाम्पल महीने के, और दिन के दस हज़ार बीस हज़ार लोग आ जाते हैं। ओके, तो मेरे साइट में 300 पेजेस हैं लेकिन ट्रैफिक बहुत ज्यादा है, तो उसको डिसाइड करने के लिए बैंडविड्थ होता है गाइस। क्योंकि अगर आपकी साइट छोटी है कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर साइट में ट्रैफिक ज्यादा है तो बैंडविड्थ ज्यादा वाला आपको होस्टिंग लेना पड़ेगा, अदरवाइज आपकी साइट ना हमेशा आपके यूजर को क्रैश नजर आएगी। जैसे फॉर एग्जाम्पल जब भी कोई रिजल्ट आता है टेंथ का ट्वेल्थ का, तो सारे बच्चे एकदम से टूट पड़ते हैं उस साइट के अंदर। हालांकि उस साइट के अंदर पेजेस या बहुत बड़ी साइट नहीं होती है, लेकिन एक साथ इतना ट्रैफिक आने की वजह से उसका एक लिमिटेड कैपेसिटी होता है कि इतने ही एक टाइम पे लोग साइट को ओपन कर सकते हैं, उससे ज्यादा हुआ तो क्रैश और क्रैश हो जाती है। सेम हैपेंस विद, आपको याद होगा बिग बिलियन डे जो कि फर्स्ट 2014 में आया था, वो साइट क्रैश कर गई थी क्योंकि उन्होंने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि ये सेल इतनी बड़ी हो जाएगी कि एक साथ इतने लोग आ जाएंगे। बस वही यहां पर बैंडविड्थ का मेन काम होता है। तो आप जब भी आपको लगे, खैर अभी इनिशियल डेज है, आपका इतना ट्रैफिक ऑफ कोर्स नहीं होने वाला, बट जैसे जैसे आपको लगे ना कि आपकी साइट के ट्रैफिक बढ़ रहे हैं तो आपको बैंडविड्थ पे खास फोकस करना है। स्टोरेज की जरूरत नहीं है, स्टोरेज ठीक है आपके तीन चार सौ पेज पांच सौ पेज चला लेगा, लेकिन बैंडविड्थ पे आपको उस टाइम पे मेन फोकस करना है। सो गाइस जैसे ही डोमेन होस्टिंग हो जाता है, थर्ड चीज जो हम करेंगे फटाफट से कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम को इंस्टॉल कर लेंगे। हमारे केस में क्या है, वर्डप्रेस, है ना। तो कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम का काम पता है क्या होता है कि अगर आपको कोडिंग नहीं आता है तो आप क्या करोगे, आपके पास जो इमेजेस, वीडियोस या जो भी कंटेंट है उस कंटेंट को खाली आपको अपलोड करना है और थोड़ा सा सेटिंग करके उसको सेट कर लेना है। कौन सा कंटेंट कहां पर कितना रहेगा सेट करना है, पेजेस बनाना, मेन्यूज बनाना, ये सारी चीजें ना आप बिल्कुल फ्रंट एंड पे करते हो लाइक अ नॉन कोडर। बस सीएमएस का काम यही होता है, बस वो आपको हेल्प करता है कि आप सिर्फ उसको बता दो कौन सी चीज कहां पर होनी चाहिए, बैक एंड पे वो कोडिंग आपके लिए कर देगा, आपको कोडिंग करने की जरूरत नहीं है। यही मेजर काम होता है सीएमएस का। तो गाइस बाय डिफॉल्ट हम वर्डप्रेस का इस्तेमाल करने वाले हैं, वो रिस्पॉन्सिव वेबसाइट ही होता है क्योंकि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है इस दुनिया की, सबसे पॉपुलर टेक्नोलॉजी है इस दुनिया में। सीएमएस तो कई हंड्रेड्स में है, लेकिन मोस्ट पॉपुलर जो है, जो 60% ऑफ द वर्ल्ड यूजर्स अगर वेबसाइट यूज बनाती है तो वो वर्डप्रेस के थ्रू बनाती है, तो बाय डिफॉल्ट वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे है। तो हमें रिस्पॉन्सिव वेबसाइट चाहिए होता है, फास्ट वेबसाइट चाहिए होता है, उसके लिए सीएमएस बहुत जिम्मेदारी प्ले करता है, उसका बहुत बड़ा रोल होता है। तो इसलिए मैं वर्डप्रेस को आंख बंद करके बिलीव करूंगा यहां पर।
और इसके अलावा और कुछ नहीं करेंगे। सो गाइस, वर्डप्रेस ही एकमात्र करता धरता है जो कि हम इसको इस्तेमाल करेंगे। अब मैं आपको सिखाऊंगा कि डोमेन से कैसे होस्टिंग को लैच करना होता है और फिर उसके बाद वर्डप्रेस इंस्टॉल करना होता है। चलो इसके प्रैक्टिकल्स पे आते हैं और प्रैक्टिकल में ये सारी चीज़ें आपको खुद ब खुद पता चल जाएगी। So guys, let's do one thing, real time पे एक वेबसाइट बना के देख लेते हैं अभी के अभी इसी कोर्स के अंदर, और इसी टाइम पे आप ना आज से ही वेबसाइट बनाना सीख जाओगे फॉर श्योर। तो फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं GoDaddy.com पे हूँ और मैंने ऑलरेडी बहुत सारे डोमेन जो है वो खरीद कर रखे हैं, बिकॉज मुझे कंटिन्यूअसली वेबसाइट बनाते रहना पड़ता है। क्यों? क्योंकि मेरे पास जैसे कोई रिसर्च आता है और मुझे लगता है कि इस पर मैं ट्रैफिक जनरेट कर सकता हूँ, इससे मैं अर्न कर सकता हूँ, मैं डोमेन नेम को खरीद के रख देता हूँ और उस पर फिर स्लोली ग्रेजुअली काम स्टार्ट कर देता हूँ। तो आप पहले ये तो सीख जाओ वेबसाइट बनाते कैसे हैं, ये प्रोसेस आप बाद में जब मर्जी कर सकते हो। तो फॉर एग्जाम्पल अभी हम स्टार्ट करेंगे मेट्रो रूट डॉट इन पे काम। तो metro route dot in is a domain name जो कि मैंने गोडैडी से खरीदा है, और होस्टिंग जो मैं यूज करूंगा that will be the Hostinger, जो कि आप यहां पर देख पा रहे हो। तो यानी अब डोमेन मेरा किसी और कंपनी से है और होस्टिंग मेरी किसी और कंपनी से है, यानी हर कोई हर चीज में बेस्ट नहीं होता, जो जिस चीज में बेस्ट है मैं उस चीज को वहां से खरीदता हूं। अब यहां पर जो करना पड़ेगा latching. Guys, latching is a process जिसके अंदर आपको डोमेन नेम में जाके उसका नेम सर्वर चेंज करना पड़ेगा, पॉइंट करना पड़ेगा टू होस्टिंगर। अब ये कैसे करते हैं वो लाइव देख लो। सबसे पहले let's go to the product, मतलब मैं अपने डोमेन नेम पे जाऊंगा, जिस डोमेन नेम का मुझे लैचिंग करना है, नेम सर्वर चेंज करना है, और उसको ओपन करूंगा। जैसे मैं इसको ओपन करूंगा, सो गाइज मेरे पास मैनेज डोमेन नेम का ऑप्शन आएगा। You need to click here, just a moment, manage domain name, manage DNS पे क्लिक करना है और यहां पर आके अब आपको नेम सर्वर को चेंज करना है और enter my own name server. अब यहां पर ऑलरेडी मेरे पास जो है मैंने ये होस्टिंगर का नेम सर्वर ऐड किया है, बट जहां की आपको प्रोसेस दिखाना था तो I am just showing it to you. अब आपको क्या करना है गाइज, आपको सिंपल अपने होस्टिंगर में वापस जाना है और यहां पर एक छोटा सा काम करना है that you will be going to, for example मैं होम में चला जाता हूं और यहां पर मेरा बिजनेस शेयर्ड होस्टिंग है, as you can see that सात वेबसाइट्स मेरी सिर्फ इसी एक होस्टिंग पे चल रही है और मैं इसको मैनेज कर लेता हूँ। और जैसे मैं मैनेज करूंगा, now I will have an option, यहाँ पर आपको डोमेन पे जाना है, ऐड वेबसाइट पे जाना है। ये मैं प्रोसेस सिखा रहा हूँ कि कैसे आप मल्टीपल वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो एक ही होस्टिंग साइट के अंदर, क्योंकि आपने देख लिया ऑलरेडी सात है, अब मैं ये आठवां करने जा रहा हूँ। सिंपल आपको यहाँ पर डोमेन नेम लिखना है, तो डोमेन नेम क्या होना चाहिए guys, domain name should be that one जो कि यहाँ पर अवेलेबल है, विच इज, मैं आपको दोबारा बैक करके दिखाता हूँ, which is this one, metro route dot in. वापस आओ और यहाँ पर डोमेन नेम को एंटर कर दो। पासवर्ड आपको ध्यान रखना है कि आप पासवर्ड क्या रखोगे, बिकॉज ये वो चीज़ है जो कि आपको वर्डप्रेस इंस्टॉल करने में हेल्प करेगा। And then click on add a website. तो गाइस जैसे मैं ऐड करूंगा तो I can show you here कि ये मेरा मेट्रो रूट डॉट इन जो है यहाँ पर आ चुका है। अब मुझे मेरा प्रोसेस यहाँ पर खत्म नहीं हुआ है, अभी मैं आपको बता रहा हूँ। सिंपल देखते जाओ, मैनेज पे क्लिक करो। जैसे आप मैनेज पे क्लिक करोगे now you will have some option. आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर डिटेल मिल जाएंगी। सबसे पहले कि आपका ये मेट्रो रूट डॉट इन जो है ये यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है।
और इसमें डेली बैकअप जो है वो एनेबल्ड है, मतलब डेली अपने आप बैकअप होता रहेगा, क्योंकि आजकल काफी ज्यादा हैकिंग एक्टिविटीज बढ़ चुकी हैं। ये सारी चीजें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी as you can see that. Okay, अब आपको इस पर्टिकुलर होस्टिंग का ना नेम सर्वर चाहिए होगा। अब नेम सर्वर कहां से मिलेगा? जैसे आप वेबसाइट को ऐड करते हो इस प्रोसेस से, तो आपको यहां पर सी डिटेल का ऑप्शन आएगा, सी डिटेल्स पे क्लिक करो और अब यहां पर आपको आपके नेम सर्वर दिख गए हैं। Can you see that? बस आपको कुछ नहीं करना है, आपको इसको एक एक करके कॉपी करना है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसको कॉपी करता हूं, copy here, go back to your DNS management, GoDaddy में, और यहां पर जाके आप क्या करोगे, इस नेम सर्वर को चेंज करने के लिए रिक्वेस्ट करोगे। और यहां पर जैसे कि मैंने कहा था, मैंने ऑलरेडी कर रखा है इसलिए सेम दिख रहा होगा आपको, अदरवाइज आपको ये दूसरा दिखता है वहां पर। Now copy and then paste, enter. ठीक है, जैसे हो गया इसको सेव कर दो। अब सेव करने के बाद ये 24 आवर्स का मैक्सिमम टाइम लेता है, हालांकि देखने को मिला ये 2 4 5 मिनट में हो जाता है as per my years and years of experience, but 24 hours ये बोलते हैं, तो आपको 24 आवर्स तक का मैक्सिमम वेट करना पड़ सकता है। अभी मैं चेंज इसलिए नहीं करूंगा वरना फिर मुझे अभी से 24 आवर्स के लिए ये दिखा देगा, and I don't want that कि अभी मेरा ये क्लास जो है वो खराब हो जाए। सो गाइस, अब मैंने लैचिंग का प्रोसेस कंप्लीट कर लिया। अब मुझे नेक्स्ट स्टेप पे जाना है, which is how to install a WordPress. अब मुझे वर्डप्रेस को यहां पर इंस्टॉल करके आपको दिखाना पड़ेगा। इसके लिए सिंपल कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं, आपको सिंपल वेबसाइट पे जाना है एंड यहां पर वर्डप्रेस पे क्लिक करना है। The moment you will click on WordPress, आपको इंस्टॉल वर्डप्रेस पे क्लिक करना है। देन आपका वेबसाइट का टाइटल जो भी होगा, जैसे फॉर एग्जांपल मेरे केस में मेट्रो रूट, एंड मेरा एडमिनिस्ट्रेटर ईमेल का खास ध्यान रखना है। क्यों? क्योंकि यहां पर वर्डप्रेस के ईमेल्स आया करेंगी, अगर इसमें स्पेलिंग गलत है तो गए काम से। आपको यहां पर वही ईमेल एड्रेस देना है जो कि ऑपरेशनल है, अभी आप यूज कर रहे हो, आप सारे ईमेल उस पर रिसीव कर रहे हो विदाउट एनी प्रॉब्लम। ठीक है, ये यहां पर वो होना चाहिए। बाकी अब अपना यूजर नेम कुछ भी रख सकते हो, यहां पर आप ये ईमेल आईडी भी रख सकते हो या फिर अपना कोई भी यूजर नेम रख सकते हो और यहां पर अपना पासवर्ड रख सकते हो। तो मैं दोनों को फटाफट से चेंज कर लेता हूं। फॉर एग्जाम्पल पासवर्ड मैंने चेंज कर लिया है। एडवांस में जाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, कुछ भी मत करना। और सिंपल फिर उसके बाद आप कर दोगे क्लिक ऑन नेक्स्ट। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, अगर आपका ही कंप्यूटर है तो सेव कर लेना, अदरवाइज जरूरत नहीं है। इसके अलावा ये एज इट इज रखो, आप मुझे देख लो, कुछ नहीं चेंज करना, and click on install. The moment you will click on install, अब आपका वर्डप्रेस जो है आपके होस्टिंग सर्वर पे इंस्टॉल हो रहा है। WordPress is a software, it's a content management system या सॉफ्टवेयर जो मर्जी बोलो। अभी आपके वर्डप्रेस को कहां इंस्टॉल कर रहा है? आपकी वेबसाइट के सर्वर में, ना कि आपके लैपटॉप में। अगर लैपटॉप में होता तो दुनिया इसको एक्सेस नहीं कर पाती। तो जैसे कि आप देख रहे हो गाइज, अब आपका वर्डप्रेस जो है वो इंस्टॉल हो गया है। बस थोड़ी बहुत और आपको चेंजेस यहां पर करनी है। जैसे आपको होस्टिंगर जो है ना, जिस प्लान को मैंने लिंक में डिस्क्रिप्शन में दिया है ना गाइस, वो डिस्काउंटेड लिंक है और वो वो वाला लिंक है जिसके अंदर आपको एसएसएल भी फ्री मिलता है, ईमेल भी फ्री मिलता है और बैंडविड्थ भी बहुत ज़्यादा मिलता है। तो आप मेरे एफिलिएट लिंक को चेक कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इसको बाय करना तो वो डिस्काउंटेड लिंक है, आपका भी फायदा हो जाएगा, मेरा भी फायदा हो जाएगा। इतना बड़ा कोर्स बना रहा हूं आप लोगों के लिए, इतना मैं जरूर एक्सपेक्ट कर सकता हूं कि अगर आप होस्टिंगर लेना चाहते हैं तो आप मेरे इस लिंक से जरूर लीजिए। और अगर आपने मेरे एफिलिएट लिंक से लिया ना तो इनवॉइस भेजना भूलना मत। मेरे पास आपके लिए कुछ गुडीज हैं जो कि आप एंजॉय करोगे अपने digital marketing के इस जर्नी में। चलो अब आगे बढ़ते हैं। जल्दी से मैं अपने एच जो है एसएसएल सिक्योरिटी इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। सिंपल इंस्टॉल पे क्लिक करो एंड then that's it. ये इंस्टॉल हो रहा है, टाइम लेगा थोड़ा सा और ये इंस्टॉल हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है। अभी मेंटेनेंस मोड अगर ऑन कर दोगे तो आपकी साइट किसी को दिखेगी नहीं जब तक कि आप खुद पब्लिश ना करो। तो मैं इसको जनरली ऑन नहीं करता हूं। बाकी और यहां पर कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। एसएसएल मेरा इंस्टॉल हो जाएगा यहां पर और मेरा डेली बैकअप जो है वो एनेबल्ड है। पीएचपी वर्जन भी आ गया, वर्डप्रेस का वर्जन भी आ गया, मेरी साइट जो है वो तकरीबन रेडी है। अब बात करते हैं आगे क्या करना है। गाइस आगे जो करना है वो जल्दी से मैं आपको यहां पर बता देता हूं, ठीक है। तो गाइस जैसे ही आपका वर्डप्रेस इंस्टॉल हो गया है ना, तो अब आपके पास दो यूआरएल आ गए हैं, टू यूआरएल्स, यूआरएल वन और यूआरएल टू। दोनों का क्या काम है? URL one is for the public, जो कि दुनिया आपकी साइट को ओपन करेगी, जो कि आपका साइट का डोमेन नेम है, which is metro root dot in, ठीक है। But URL two is for admin, जो कि आप और मैं हैं। हमारी वेबसाइट का एडमिन कौन है? हम है ना। तो हमारे एडमिन का अलग यूआरएल होता है, क्योंकि यहां पर दुनिया नहीं आती, यहां पर सिर्फ एडमिन लोग आते हैं जो इस साइट पे काम करने वाले हैं। जो एडमिन का यूआरएल होता है वो सिंपल क्या होता है पता है? जैसे मेरे केस में होगा मेट्रो रूट डॉट इन, ये तो पब्लिक का हो गया, फॉरवर्ड स्लैश लगा के जब आप डब्ल्यूपी हाइफन एडमिन ये लिखते हो तो गाइज ये जो यूआरएल बना है, this whole URL is for admin people, ठीक है। तो अब अगर मेरी वेबसाइट पे मुझे काम करना है तो मुझे इस वाले यूआरएल पे जाना है। कैसे? लेट्स डू इट, मैं आपको दिखा देता हूं। सबसे पहले आपको क्या करना है गाइज, यहां पर आपको आना है और यहां पर एडिट वेबसाइट पे क्लिक करना है। The moment you will click on edit website, अब आपको मैं वो यूआरएल दिखा देता हूं कि जिसपे आप और मैं जाते हैं एज एन एडमिन। तो जैसे कि अभी जस्ट नई नई वेबसाइट बनी है, थोड़ा टाइम लग रहा है, बट अगर यही आपकी वेबसाइट एक बार पुरानी हो जाती है, मतलब आप इसमें काम शुरू कर देते हो, तो इतना टाइम नहीं लगता है। So guys now this is your WordPress dashboard. तो ये है आपका वो यूनिवर्सल डैशबोर्ड जो कि इस दुनिया में सबको ऐसा ही दिखता है अगर वो वर्डप्रेस पहली बार इंस्टॉल कर रहे हैं। तो गाइज अब मैं आपको इस डैशबोर्ड के साथ थोड़ा बहुत रूबरू करा देता हूं। सो गाइज ये आपके कुछ शॉर्टकट्स हैं जो कि आप अपनी वेबसाइट बनाते वक्त यूज करोगे। ये सारे मेन्यूज हैं जो कि आप अपने लिए यूज करोगे अपनी वेबसाइट को बनाते वक्त, उसके पेजेस हो, उसके पोस्ट हो, उसके इमेजेस हो, ये सारी चीजें यहां पर आने वाली है। और ये रहेगा आपका लोकल कॉन्टेंट एरिया जहां पर आप अपना कंटेंट जो है वो देने वाले हो। तो इस तरीके से पूरा जो वेबसाइट है इसी डैशबोर्ड से बनेगा। अब आपको कभी भी गोडैडी में या होस्टिंगर में जाने की जरूरत नहीं है, आप अपनी वेबसाइट को पूरा यहां से मैनेज करोगे क्योंकि आपका डैशबोर्ड जो है वो यहां पर आ गया है। जैसे कि अगर मैं यहां पर आपको दिखा दूं, so now your WordPress dashboard का जो आपका लिंक है that is metro root dot in forward slash W P hyphen admin. ये है आपका वो यूआरएल जो कि एडमिन के लिए मैंने बताया था। लेकिन अगर मैं इस यूआरएल में से डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन हटा देता हूं तो अब जो साइट दिखती है this is for the public, ये है पब्लिक के लिए साइट। और जैसे ही मैं इसके बाद डब्ल्यू पी हाइफन लगा देता हूं एडमिन के साथ, ये मुझे कहां ले जाता है मेरे डैशबोर्ड में for creating your website. I hope guys यहां तक का पार्ट जो है आपको क्लियर हो गया है। अब चलते हैं डिटेल में बात करने कि कैसे वेबसाइट के अंदर बाकी चीजों पे काम किया जाता है। तो बाकी चीजें कौन कौन सी हैं, आइए चलिए देखते हैं। सो गाइज नाउ आप और मैं मिलके वर्डप्रेस की साइट को धांसू और प्रोफेशनल बनाने के लिए इन सात चीजों का इस्तेमाल करेंगे। और ये सात चीजें अगर आप सीख गए तो आपको वर्डप्रेस में इसके बाद और कुछ चाहिए ही नहीं, because that is enough for the WordPress. यही सात चीजों में समाया हुआ है पूरा WordPress, at least for us, मतलब डिजिटल मार्केटर्स के लिए। कोडर्स के लिए तो बहुत सारी और चीजें जो कोडिंग वोडिंग करके वो बनाते रहे चीजों को, बट मैं और आप जो कि डिजिटल मार्केटर हैं, हमें सिर्फ वेबसाइट बनानी आनी चाहिए बस, इसके अलावा हम और कोई तामझाम नहीं लेना चाहेंगे। तो उनके लिए ये सात सबसे बेस्ट चीज है जो कि सीखनी है। मुझे भी इससे ज्यादा नहीं आता, इतने में ही मैं फेसबुक जैसी, गूगल की जैसी कोई भी साइट बना सकता हूं वर्डप्रेस के अंदर। यस, सबसे पहले हम सीखेंगे पेजेस कैसे बनाते हैं। पेजेस के बिना तो कोई वेबसाइट दुनिया में एग्जिस्ट ही नहीं करती। दूसरा हम सीखेंगे कि ब्लॉग कैसे बनाते हैं, क्योंकि हमें कंटिन्यूअसली ब्लॉग पोस्ट करते रहना होता है, आर्टिकल पब्लिश करते रहना होता है, क्योंकि आर्टिकल से ही हमारी साइट के अंदर ट्रैफिक आता है। थर्ड हम सीखेंगे कि मेन्यूज कैसे बनाने होते हैं। मेन्यूज बहुत जरूरी है आपकी साइट को नेविगेट करने के लिए। आपकी साइट में हर एक पेज में अगर किसी अपनी ऑडियंस को भेजना है तो वो मेन्यूज के थ्रू होता है। कैटेगरीज होता है बेसिकली आर्टिकल्स के केस में कि आपके डिफरेंट डिफरेंट आर्टिकल की कैटेगरीज क्या है। हम कैटेगरी भी बनाना सीखेंगे और उसका एक्सप्लेनेशन वहीं प्रैक्टिकल करते वक्त समझा दूंगा ताकि आपको ज्यादा समझ आएगा। प्लगइन्स होता है हमारी साइट के अंदर फीचर्स को डेवलप करने के लिए। अगर कोई फीचर्स चाहिए होता है, जैसे मेरी वेबसाइट के अंदर खाली कंटेंट थोड़ी ना होगा, मेरे साइट के अंदर स्लाइडर्स होगा, फॉर्म्स होगा, या पुश नोटिफिकेशंस होगा, या फिर पॉपअप्स होंगे, ये सारी चीजें मेरी वेबसाइट के अंदर एज अ फीचर्स होंगे। तो वो फीचर्स डेवलप करने के लिए हमें प्लगइन्स की जरूरत पड़ती है। कैसे प्लगइन मिलते हैं, कैसे काम करना होता है, इसके ऊपर विस्तार में चर्चा करेंगे जब इस पे काम करेंगे। और फिर सीखेंगे थीम्स। गाइस थीम्स हमें सबसे ज्यादा हेल्प करता है हमारी साइट को ओवरऑल लुक देने में, प्रोफेशनली इसको डिजाइन करने में। मान के चलो ये एक लास्ट पार्ट रह जाता है कि हमारी साइट का अगर थीम हमने सेटअप कर लिया तो हमारी साइट में और कुछ नहीं रह जाता, फिर उसके बाद हम इसे पब्लिश कर सकते हैं। बेसिकली ये लुक एंड फील देने के लिए होता है थ्रू आउट द वेबसाइट. और फाइनली हम विजेट सीखेंगे। विजेट्स होता है शॉर्टकट्स। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको अपनी वेबसाइट के अंदर कुछ भी ऐसा देना है जो कि आपकी वेबसाइट में आने वाले हर एक इंसान को पता लग जाए, हर एक आदमी को पता लग जाए, औरत को पता लग जाए कि यार ये चीज़ इस साइट के अंदर है, तो वो विजेट्स उस चीज़ में काम आता है। तो विजेट्स में भी हम एक्सप्लेन जब करूंगा मैं तो इसको आपको क्लैरिटी के साथ समझाऊंगा, प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, तो ज़्यादा उस टाइम पे समझ आ जाएगा। तो ये सात चीज़ें अब हम यहाँ से सीखने जा रहे हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट सेशन यहाँ से हो जाता है, तो आपको पता लग ही गया कि कितना इंपॉर्टेंट है ये सेशन यहाँ से। अब इसको स्किप बिल्कुल भी मत करना, बल्कि अब भी के अभी शेयर कर दो अपने उस फ्रेंड के साथ जिसको इतनी डिटेल नॉलेज की जरूरत है, और मुझे भी जरूरत है आपके उस प्यार की जिससे इस वीडियो को अच्छा खासा व्यू मिल सकता है। और बाकी वॉच टाइम बढ़ रहा है तो आपका Giveaway का भी चांस जो है वो बढ़ रहा है, Giveaway का अमाउंट जो है वो बढ़ रहा है। तो वॉच टाइम बढ़ाओ, व्यूज बढ़ाओ, जिससे आपका बाय डिफॉल्ट Giveaway का जो प्राइस है, प्राइस अमाउंट जो है वो बढ़ता रहे, है ना। Giveaway में पार्टिसिपेट कर रहे हो ना, I wish कि आप कर रहे हो, करते रहना, क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छा पैसा यहाँ पर आपको मिल सकता है। हाँ, सो गाइज थक गया हूँ, आई होप आप भी थक गए हो। तो एक काम करते हैं, छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद मिलते हैं सीधा इस वीडियो के अंदर, और ये इसका कंटिन्यूएशन है, तो आपको ये बिल्कुल नहीं मिस करना है, क्योंकि जहां पर मैंने छोड़ा है यहाँ तक सीखने का कुछ मतलब नहीं है। मैं कंटिन्यूएशन में वीडियो बनाऊंगा और वो भी पूरे पूरे चैप्टर्स के साथ, पूरे पूरे डिटेल के साथ, फंडामेंटल्स, प्रिंसिपल्स और उसके प्रैक्टिकल। ऐसे ही वीडियोज आपके कंटिन्यूसली आते रहेंगे जब तक कि ये पूरा कोर्स खत्म ना हो जाए। तो इसके बाद सीधा मिलते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर।